नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ परवीन। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं CAPITAL TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
तो सबसे पहले एक नजर आज की टॉप हेडलाइंस पर। यूपी में पीएम मोदी का धुआंधार चुनाव प्रचार, सहारनपुर और गाजियाबाद की रैली में राहुल अखिलेश पर साधा निशाना, बोले दो लड़कों की फ्लॉप फिल्म फिर से लॉन्च। शराब घोटाले में गिरफ्तार दिल्ली के पूर्व डिप्टी सीएम manish sisodia को Rouse Avenue Court ने दिया बड़ा झटका, 18 अप्रैल तक बढ़ाई गई न्यायिक हिरासत। पश्चिम बंगाल में ईडी के बाद अब एनआईए की टीम पर हुआ हमला, दो अधिकारी घायल, ममता ने एनआईए पर उठाए सवाल, बोली रात में रेड करने क्यों गए। RJD supremo Lalu Prasad Yadav की बड़ी मुश्किलें, ग्वालियर की एमपी एमएलए कोर्ट ने जारी किया अरेस्ट वारंट, लालू ने कहा मूली थोड़े ही हैं जो उखाड़ फेंकोगे। अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है कनाडा, चुनावों में हस्तक्षेप का भारत पर लगाया आरोप, विदेश मंत्रालय ने आरोपों को किया खारिज। तो खबरों में सबसे पहले बात पीएम मोदी की। पीएम मोदी ने आज सुबह सहारनपुर में चुनावी रैली को संबोधित किया और शाम को गाजियाबाद में कांग्रेस और सपा पर जमकर बरसे। इस दौरान यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ भी उनके साथ नजर आए। पीएम ने गाजियाबाद सीट से बीजेपी के उम्मीदवार अतुल गर्ग के समर्थन में रैली की तो सहारनपुर से पार्टी उम्मीदवार राघव लखनपाल के लिए वोट मांगे। रैली में पीएम मोदी ने कहा कि 10 साल पहले मैं चुनावी सभा के लिए सहारनपुर आया था, तब मैंने गारंटी दी थी कि देश झुकने नहीं दूंगा। आपके आशीर्वाद से निराशा को आशा में बदला। मोदी ने अपनी मेहनत में कोई कमी नहीं छोड़ी। तब कांग्रेस सरकार ने भारत की छवि एक भ्रष्ट और कमजोर देश की बनाकर रखी थी, लेकिन अब आपके वोट की ताकत से पूरी दुनिया में देश का डंका बज रहा है। मोदी जी जिस तरह से आज वेस्टर्न यूपी जाट लैंड में बरसे हैं, तो क्या समझा जाए?
देखिए, ये स्ट्रांग होल्ड है बीजेपी का और इसलिए प्रधानमंत्री मोदी जहां जीत रहे होते हैं वहां तो जाते ही हैं, जहां हार रहे होते हैं वहां भी जाते हैं। प्रधानमंत्री मोदी के बारे में एक बात कह दूं, वो चुनाव प्रचार करने में उनको अत्यंत ही आनंद आता है और क्या फ्लो में है, जिसको कहते हैं स्विंगिंग, जिस हिसाब से वो मजे ले लेकर आज उन्होंने भाषण दिया और जिस हिसाब से विपक्ष के ऊपर हमलावर हुए, और वो तो लग रहा है कि एक बड़ा जुमला बनता चला जा रहा है, बड़ा फेमस होता चला जा रहा है कि घुस के मारेंगे। ये जो घुस के मारने वाली बात है ये लोग बड़ा पसंद कर रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं।
कि पिछले दस साल में भारत की जो साख है इंटरनेशनल फोरम में वो बढ़ी है। उन्होंने बताया कि किस तरह से 2014 में जब हम आए थे तो देश की इकॉनमी ग्यारहवीं पोजीशन पे थी, हमने चौथे पे लाके खड़ा कर दिया है। तो ये बात सही है, पूरी दुनिया इसका एहतराम कर रही है। साथ ही साथ विपक्षियों को छोड़ने में वो जरा सा भी उसको कहते मर्सी नहीं दिखाते। उन्होंने कहा भाई फ्लॉप फिल्म फिर से आ गई है, पिछली बार ये दो लड़के की फिल्म आई थी, फ्लॉप हुई थी, उनका निशाना अखिलेश यादव और राहुल गांधी के ऊपर है। लेकिन इतना बरसने की कोई आवश्यकता है नहीं। जो साफ साफ दिख रहा है कि अभी तक राहुल गांधी और अखिलेश यादव की कोई रैली हुई नहीं है। फर्स्ट फेज में इधर चुनाव होना है और यहां पे अभी तक विपक्ष की तरफ से न कोई बड़ी रैली ना कोई बड़ा रोड शो हुआ है। तो ये बता रहा है कि विपक्ष की तैयारी क्या है और भारतीय जनता पार्टी की तैयारी क्या है।
तो पीएम मोदी के धुआंधार प्रचार से विपक्ष को जोरदार झटका लगा है। झटका तो आज आम आदमी पार्टी के नेता और पूर्व डिप्टी सीएम manish sisodia को भी लगा है। शराब घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में सिसोदिया को आज भी राहत नहीं मिली। Rouse Avenue Court ने manish sisodia की न्यायिक हिरासत 18 अप्रैल तक बढ़ा दी है। अब इस मामले की अगली सुनवाई 18 अप्रैल को ही होगी। कोर्ट ने ईडी से यह बताने के लिए जरूर कहा है कि अब तक एक एक आरोपी के दस्तावेजों की जांच के लिए कितना वक्त लगेगा। सिसोदिया 26 फरवरी 2023 से जेल में बंद है। शराब घोटाले में सीबीआई और ईडी का दावा है कि सिसोदिया ने शराब कारोबारियों को फायदा पहुंचाने के लिए एक्साइज पॉलिसी में बदलाव किया था। इससे आम आदमी पार्टी को बड़ी रकम रिश्वत में दी गई। यानी सिसोदिया फिलहाल जेल में ही रहने वाले हैं। यानी manish sisodia को जिस तरह से आज झटका लगा है, ऐसे में केजरीवाल की भी मुश्किलें बढ़ेंगी।
देखिए, कल तो चिट्ठी आई थी कि मैं बहुत जल्द बाहर आऊंगा, है ना, बहुत जल्द। अपेक्षा ये थी कि संजय सिंह को मिल गई बेल तो हमको भी मिल जाएगा, नहीं मिली। बाकायदा विनती करते रह गए manish sisodia के वकील, कितने महीने हो गए, चार्जशीट भी हो गया, इन्वेस्टिगेशन भी खत्म हो गया, बीच में हमें आपने छोड़ा था, किसी रिश्तेदार की शादी में इंटरिम बेल मिली थी, मैं दो दिन के, के लिए शादी में गया, मैंने कोई इनडिसिप्लिन नहीं की। दिक्कत क्या है, जो बात इन लोगों को समझ में नहीं आ रही है। संजय सिंह को बेल मिली और जिस तरीके से वो बाहर आकर के ऐसे ड्रामा कर रहा है जैसे कि उसको बाकायदा बरी कर दिया गया है।
आरोप खत्म हो गए, उनको कह दिया गया कि भाई आप ईमानदार, अभी बेल मिली है, और जो शर्तें रखी गई थी उन शर्तों के ऊपर वो जरा सा भी ध्यान नहीं दे रहे हैं। तो कोई भी जज इस पूरे केजरीवाल की मंडली को, ये जो चंडाल चौकड़ी है इसकी, इसको बेल देने से पहले जज साहब लोग भी सोचेंगे कि भाई कि दे, मालूम चला फिर ड्रामा हो, क्योंकि जो जानकारी आ रही है कि संजय सिंह के बर्ताव की वजह से ईडी वापस जा रही है सुप्रीम कोर्ट में, और ये बताने के लिए कि देखिए आपने इन्हें बेल दिया था और ये इस तरीके से शर्तों को की अवहेलना कर रहे हैं, तो बड़ी मुश्किल है। संजय सिंह तो ऐसा लग रहा है कि डेलिबरेटली उन्होंने ये काम किया ताकि बाकी लोग, मतलब सत्येंद्र जैन हो, मनीष सिसोदिया हो या फिर केजरीवाल हो, उसको बेल ना मिले।
तो मनीष सिसोदिया के बाद अब बात ममता बनर्जी की। पश्चिम बंगाल के पूर्वी मिदनापुर जिले के भूपति नगर में आज सुबह राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी एनआईए की टीम पर हमला किया गया। एनआईए टीएमसी के नेता के घर पर 2022 में हुए विस्फोट मामले की जांच के लिए पहुंची थी। तभी उग्र भीड़ ने एनआईए की टीम पर पत्थरबाजी कर दी, जिससे गाड़ी की विंडस्क्रीन टूट गई और उसमें सवार अधिकारी घायल हो गए। इस घटना ने दो महीने पहले संदेश खाली में ईडी टीम पर हुए हमले की याद ताजा कर दी। उस वक्त भी इसी तरह ईडी की टीम पर हमला किया गया था। इस मामले में मुख्यमंत्री ममता बनर्जी का बयान भी सामने आया है। उन्होंने एनआईए पर ही सवाल उठाते हुए कहा कि एनआईए की टीम ने रात में छापेमारी क्यों की, क्या पुलिस को सूचना दी थी? ममता बनर्जी यहां पर जिस तरह से हमला हुआ है तो कहें उसका समर्थन कर रही हैं?
देखिए, ममता बनर्जी समर्थन करेंगी और एनआईए की टीम पे हमला हुआ है, कल आर्मी की टीम पे हमला होगा, कल सीआरपीएफ की टीम पे हमला होगा, सीबीआई की टीम पे हमला हो चुका है, ईडी की टीम पे हमला हो चुका है। आपके पिछले चुनाव में एक विदेश मंत्री, विदेश राज्य मंत्री, उसके ऊपर हमला हुआ, वो सब तो छोड़ दीजिए। भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष जेपी नड्डा के काफिले पे हमला हुआ, आप कुछ करेंगे नहीं तो हमले तो होंगे। आप इस तरह की उद्दंडता को राजनीतिक चश्मे से देखकर उसको छोड़ते रहेंगे, ये सोचेंगे कि अभी एक्शन लें तो क्या फायदा क्या नुकसान, तो ये हमले होंगे, अभी पिटेंगे ये लोग, अभी सारे लोगों की पिटाई होगी वहां। भाई दिल्ली में दिल्ली पुलिस के लोगों को दौड़ा दौड़ा करके मारा, मारा ना भाई, ये किसान आंदोलन में आपने कुछ नहीं किया, तो आप तो ये कह रहे हो कि भाई आकर के मारो, हम कुछ नहीं करेंगे, हम दंतहीन विषहीन प्राणी हैं, ये फौज ये आर्मी ये सब बेकार है, कोई काम नहीं है, जिसको जो मनाए इस देश में किसी एजेंसी को पिटाई कर डालो, कुछ नहीं होगा।
तो ये ममता बनर्जी की गलती नहीं है, आदत केंद्र सरकार ने खराब किया है। वन। नंबर टू, क्यों ममता बनर्जी समर्थन कर रही है? बंगाल में जो जमीन पे लड़ता है जनता उसी के साथ होती है। ये वहां की राजनीति का एक अहम पहलू है। वहां राइट रॉन्ग, सही गलत, एजेंसी, ये पार्टी, वो विचारधारा, वो सब कुछ नहीं। जिसकी लाठी उसकी भैंस। वहां आप देखिएगा कि चुनाव होंगे बंगाल में, लूट, बम, गोली, तोप सब चलेगा वहां। तो ये वहां की राजनीति का हिस्सा है। ममता बनर्जी ने ये राजनीतिक संस्कृति जो है उसको आगे बढ़ाया है। इसी तरह से वामपंथी भी करते थे, अब ये लोग भी कर रहे हैं। और ये इसलिए कर रहे हैं कि इससे ममता बनर्जी ने एक मैसेज दे दिया कि मोदी से जमीन पे मैं ही लड़ सकती हूँ, मेरे सामने कोई ईडी नहीं, कोई सीबीआई नहीं, कोई सीआरपीएफ नहीं, कोई Election Commission नहीं। तो वो तो अपना काम कर रही है। दिक्कत तो यहाँ है ना, दिल्ली में जो लोग बैठे हुए हैं, आप आंख बंद करके बैठे रहिएगा तो उसका मतलब ये नहीं कि देश की जनता आपको इस तरह की चीजों के समय आकलन नहीं करेगी।
और इधर खबरों में आगे बढ़ते हैं और अब बात मुश्किल में फंसे लालू प्रसाद यादव की। RJD supremo लालू प्रसाद यादव के खिलाफ मध्य प्रदेश की ग्वालियर कोर्ट ने अरेस्ट वारंट जारी किया है। ग्वालियर के एमपी एमएलए कोर्ट से स्थायी वारंट जारी किया गया है। ये वारंट आर्म्स एक्ट में जारी हुआ। साल उन्नीस सौ पचानवे में सत्तानवे के फॉर्म 16 के तहत हथियारों की सप्लाई का आरोप लगा है। पुलिस की जांच के बाद लालू का नाम सामने आया था, जिस पर लालू की प्रतिक्रिया भी सामने आ चुकी है। उन्होंने एक्स पर अपने पुराने इंटरव्यू का एक वीडियो शेयर करते हुए लिखा है, मूली थोड़े हैं उखाड़ के फेंक दोगे, लालू प्रसाद यादव नाम है, इस बुढ़ापे में भी तुम्हारा काल बनकर चट्टान की भांति खड़ा हूं, अपने उसूलों पर अड़ा हूं। सीधी सीधी कोर्ट को चुनौती देना है लालू प्रसाद यादव।
भाई सब कुछ को चुनौती देंगे वो। ये आदमी जेल के अंदर होना चाहिए चारा घोटाले में। उसको आपने इस कोर्ट ने ही इन्हें बेल दे रखा है स्वास्थ्य के आधार पे। तो स्वास्थ्य तो ठीक है, रैली कर रहे हैं, बाकायदा मीटिंग्स कर रहे हैं, पॉलिटिकल बयान दे रहे हैं। एक, एक ऐसा व्यक्ति जिसको जेल के अंदर में होना था, जिसके ऊपर फैसला आ गया कि ये चारा चोर है, ये देश में कौन होगा प्रधानमंत्री वो तय करने के लिए बाहर काम कर रहा है और पूरा सिस्टम जो है वो आंख बंद करके बैठा हुआ है। तो क्या ये आर्म्स एक्ट और ये पुराना 95 का केस है, फॉर्म 16 में नाम आया, उसमें कुछ गड़बड़ियां हैं, तो उससे क्या फर्क पड़ता है भाई? आप क्या कर लेंगे? सुप्रीम कोर्ट क्या कर लेगी? हाई कोर्ट क्या कर लेगी? सिस्टम पूरा जुडिशियल सिस्टम ही सड़ा हुआ है यहां पे।
कोई दूसरे डेमोक्रेसी में इस तरह से अलाउ किया जाता है। अगर किसी को मेडिकल लीव की जरूरत है, मेडिकल बेल की जरूरत है, दीजिए आप उसको, लेकिन उसका हर पंद्रह दिन के अंदर आपको क्या हेल्थ कंडीशन है, क्या जेल में रहने लगा, ये आदमी तो रैलियां कर रहा है, यह आदमी राजनीति कर रहा है। तो ये चुल्लू पर डूब के मर जाने वाली बात है उन लोगों के लिए जो देश की संस्थाओं के ऊपर बैठे हुए हैं, जजेस हैं, हाई कोर्ट के जजेस हैं, जहां जहां से ये सारी चीजें हैंडल होती, जहां जहां इस तरह के आरोपी और लोगों को जो आप छोड़ते हो, तो ये तो वही बात है कि लोग तो यही कहेंगे कि नेता है, पैसा है, तो कोर्ट जो है उसके पॉकेट में है।
और आखिर में बात अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहे कनाडा की। भारत ने कनाडाई जासूसी एजेंसी सीएसआईएस के लगाए गए आरोपों पर करारा जवाब दिया है। दरअसल कनाडाई सुरक्षा खुफिया सेवा के एक दस्तावेज में आरोप लगाया गया है कि 2021 में भारत सरकार ने कनाडा के चुनावों में हस्तक्षेप करने का इरादा था और सीक्रेट गतिविधियां संचालित की गईं, जिसमें कनाडा में भारत सरकार के प्रॉक्सी एजेंट का इस्तेमाल भी शामिल है। भारत ने इन आरोपों को निराधार बताया है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रणधीर जायसवाल ने कहा कि हमने कनाडाई आयोग की जांच के बारे में मीडिया रिपोर्ट्स देखी है। हम कनाडाई चुनावों में भारतीय हस्तक्षेप के ऐसे सभी आधारहीन आरोपों को दृढ़ता से खारिज करते हैं। कनाडा को लेकर जिस तरह का एक कहे कि एक प्रोपेगेंडा है, क्या चाहता क्या है कनाडा?
देखिए, 2021 के चुनाव को इन्फ्लुएंस कर रहे थे, अभी आपकी नींद टूटी है जब हिंदुस्तान में चुनाव हो रहे हैं। दो दिन पहले लंदन गार्जियन की नींद टूटी थी, उन्होंने रिपोर्ट दिया कि भाई ये जो इंडियन गवर्नमेंट जो है वो पाकिस्तान के अंदर आतंकवादियों को मार रहे हैं, है ना, बीस लोगों की लिस्ट दे दी। और वहाँ के आईएसआई ये जो पैसे पे बिकने वाले जो अधिकारी हैं वहाँ पे, उन्होंने उनको जानकारी दी कि सब रॉ का काम है, यहाँ पे जो है बिठा करके रखा हुआ है यूएई में, और पाकिस्तान के अंदर जो जिहादी है उनको पैसे दे करके ये मर्डर्स करवा रही है भारत की सरकार। अब ये कनाडा आ गया। दिक्कत क्या है? दिक्कत प्रधानमंत्री मोदी है। ये सारे लोग प्रधानमंत्री मोदी का इमेज को डेंट करने के लिए वो इस तरह का आरोप लगा रहे हैं, लेकिन ये मूर्खता है, उनको ये अकल नहीं आ रहा है कि अगर आप प्रधानमंत्री मोदी के इमेज को डेंट करने के लिए इस तरह का प्रोपेगेंडा कर रहे हैं तो उसका असर बिल्कुल उल्टा होगा। भाई कनाडा के लोगों को वोट नहीं देना है, लंदन में बैठे हुए लोगों को प्रधानमंत्री के लिए वोट नहीं देना, वोट तो हिंदुस्तान के लोग देंगे और हिंदुस्तान की जनता उनको जिताएगी तो वो फिर से प्रधानमंत्री बनेंगे। लेकिन आप जो इमेज पेंट करने की कोशिश कर रहे हो, आपने कह दिया कि भाई ये लोग जाकर के वो मार रहे हैं, तो इससे जो है बैकफुट पे आ जाएंगे। देखिए प्रधानमंत्री ने क्या कर दिया, आज ही भाषण था, वो कह रहे थे भाई घुस के मारेंगे।
ये तो हमारे लिए अच्छी बात है, हिंदुस्तानियों के लिए फक्र की बात है कि जहां हम कटोरा लेकर के दुनिया भर में घूमते थे, कहते थे कि हमारी मदद करो, जिहादी हमारे ऊपर हमला कर रहे हैं, पाकिस्तान के खिलाफ कुछ स्टेटमेंट पास करो, अब हमें वो नहीं करना पड़ता, हम घुस के मारते हैं। तो आप करना चाह रहे हो प्रधानमंत्री की इमेज को डेंट और कर दे रहे हो आप कैंपेनिंग। इसलिए मैंने कहा कि मूर्खता है। अब ये नई कहानी आ गई कनाडा की, तो ये भी फायदेमंद है। तब तो लोग कहेंगे भाई मोदी तो पूरी दुनिया में जो है वो चाबी जो है अपने पास रखते हैं, तो इससे तो और मोदी की इमेज हिंदुस्तान में बढ़ेगी, सरकार बन जाएगी। तो ये कनाडा, ये यूके, ये बाकी ये सब देश अब वो उस पोजीशन में नहीं है कि हिंदुस्तान की फॉरेन पॉलिसी या हिंदुस्तान के इंटरनल पॉलिटिक्स में जरा सा भी कोई दखलंदाजी कर सके। वो डोमिनेंट जो होने की जो पहली इनकी आदत थी, मोदी सरकार ने इनकी रीढ़ की हड्डी को तोड़ा है। यही इनसे बर्दाश्त नहीं हो रहा है कि अगर फिर से मोदी आ गया तो फिर तो पांच साल तक फिर झेलना पड़ेगा। तो इसीलिए इस तरह की खबरें आ रही है, तो खबर को आने दीजिए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। और सरकार ने बिल्कुल साफ कह दिया है कि हिंदुस्तान ये सब चीजें नहीं करता है। वाकई हिंदुस्तान ये सब काम न शुरू में इन्होंने कभी किया है, न ये लोग किए हैं। लेकिन आप पत्रकारों के जरिए ये हिट जॉब करेंगे, वो भी मूर्खतापूर्वक, तो ये जो अपना ही जो सेल्फ डिफीटिंग जो है ये स्टोरी जो है ये लोग प्रकाशित कर रहे हैं।
तो खबरों पर इस सटीक विश्लेषण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए इतना ही। देश और विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए CAPITAL TV। हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, CAPITAL TV को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।